तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो पर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग किस प्रकार से दोस्तों Title Tags Description को चेक कर सकते हैं कि आपका Title Tag Description जो है ये सही है या फिर गलत है। ये आप किस प्रकार से चेक करेंगे वही मैं आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों आप सबको भी पता होगा कि आपका Title, Description और Tags ये तीन चीज़ें अगर आप अच्छी तरीके से लगाएंगे, सही तरीके से लगाएंगे, तभी आपका वीडियोज को यूट्यूब है वो सजेशन पर भेजेगा, ब्राउज फीचर पर भेजेगा, ये आप लोगों को भी पता होगा। तो ये अपने वीडियोज का जो अपना जो आपका वीडियो है उसे आप कैसे चेक करेंगे कि Title, Tag और Description ये सही तरीके से लगा है या फिर नहीं लगा है, वही मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं। तो मेरा नाम है Ishwar Yadav और आप देख रहे हैं concept News. तो, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको चेक करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। उस एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों टैग यू एप्लीकेशन। ये आपको प्ले स्टोर पर जाएंगे, वहाँ पर लिखेंगे टैग यू, तो आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। ये एप्लीकेशन मिलने के बाद दोस्तों आपको सिंपली से इंस्टॉल कर लेना है। मैं पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ। तो उसके बाद दोस्तों हम पैसा यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन खुल करके आ जाएगा। तो हम जिस video के जिस video के Title Tag Description को चेक करना चाहते हैं उसके लिंक को हम सबसे पहले कॉपी कर लेंगे। कॉपी कर लेने के बाद दोस्तों आपको मैं यहाँ पर दिखाता हूँ। टैग यू एप्लीकेशन को खोलेंगे दोस्तों, आपको यहाँ पर एक चीज़ दिखेगा, आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपको खुल करके आ जाएंगे। तो हमें वीडियो की जो Title Tags Description है इसको चेक करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, तो ये आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, यहाँ पर सीओ चेक लिस्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। सिंपली से हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन खुल के आ जाएंगे, यूट्यूब पेज चेक। तो आपको सिंपली से दोस्तों आपने जिस लिंक को कॉपी किया है उसको यहाँ पर पेस्ट करना है। तो हम पेस्ट वाले आइकन पर क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा लिंक यहाँ पर लग गया और कुछ थोड़े एड्स आए हैं।
ड्रीम इलेवन पे ड्रीम इलेवन पे कैप्टन का।
एड्स को मैं स्किप कर लिया। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये क्या-क्या सही है, क्या-क्या गलत है, वो सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा होगा। नंबर ऑफ टास्क पास यानी पास है दोस्तों, यानी पाँच नंबर पर हमारा जो है पास है यानी सही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों क्या-क्या गलत है वो भी आपको यहाँ पर रेड कलर पर दिख रहा होगा। वीडियो Title का जो लेंथ है ये बहुत लंबा है दोस्तों, आपको वीडियो का Title का जो लेंथ है वो आपको कम रखना है। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ तीस से पैंसठ कैरेक्टर के बीच पर आपको रखना है, जबकि ये उससे भी ज़्यादा कैरेक्टर का हो गया, इसीलिए यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों ये गलत है। उसके बाद दोस्तों वीडियो का थंबनेल सही है। उसके बाद वीडियो हैज कीवर्ड Tags यानी जो Tags है वो भी सही है दोस्तों, जो वीडियो का टैग है वो सही है। वीडियो का Title कंटेंट कीवर्ड है, जो कंटेंट के हिसाब से जो कीवर्ड मैंने लगाया वो भी सही है। उसके बाद पाँचवें नंबर पर वीडियो का Description कंटेंट जो है, वीडियो का जो Description है वो भी सही है। उसके बाद दोस्तों Description का जो कंटेंट वर्ड्स है ये भी Title का ये सही है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं the Description of the Is to short, यानी दोस्तों यहाँ पर ये गलत है, अढ़ाई सौ वर्ड्स पर ही हमें Description लिखना था, लेकिन ये सबसे ज़्यादा वर्ड हो गया, इसीलिए यहाँ पर ये गलत है। तो दोस्तों आप यहाँ से देख करके सुधार कर सकते हैं कि आपका कौन कौन सा Title टैग्स Description इसमें से कौन से गलत है, उसे आप यहाँ से सुधार कर सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको इसी प्रकार से नॉलेजेबल वीडियो मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।